हेलो मेरे प्यारे दोस्तों क्या हाल चाल है आप सभी के मांकुस है नहीं आपका mathematics teacher आज discuss करने वाले जो official mathematics जो paper है sample paper है उसको discuss करते हैं जैसा क्या है इसी type के आपको जैसे हम discuss करने इसी type के आपको paper में question मिलें ठीक है तो जादे-जादे क्या हो सकता है उनकी value change हो सकती है type ऐसे ही रहेंगे ना कि बही कुछ अलग से question आते हैं अलग से नहीं आते सारे books से ही आते हैं ठीक है तो मैं start करता हूँ इस्टार्ट करता हूँ वह यह जर्नल इंट्रेक्शन है आपको आप paper दे रहे हो तो आपको पता ही होगा maximum marks 80 marks का आपका paper होता है इसमें section क्या होते हैं a b c d e यह section होते हैं a section में क्या होते हैं 18 तो mcq होते हैं दो जो होते हैं a section region होते हैं ठीक है 18 mcq multiple choice question होते हैं जिनके 4 option होते हैं और 2 क्या होते हैं यह 20 marks का section है section B में 5 very short answer होते हैं एक जो question जो answer होता है और 2 marks का होते हैं अब एक question दिया आपको उसका answer लिए 2 marks का ऐसे से कितने होते हैं 5 question होते हैं section B में ठीक है यह 10 marks के होते हैं section C में 6 short answer एक जो answer होगा वो 3 marks का है 18 marks का आपका यह portion है D जो portion है एक question 5 marks का है 4 question है 20 marks का यह portion है जो section E है यह case study चल रही है study कैसे आपको एक जैसे Englishman sees पैसीज दिये जाते हैं कि कुछ पैसी दे दिया उसमें से कुछ answer ऐसे ही वहाँ पे आपको दिया जाता है कुछ और उनकी property आपको follow करके जो आप से question पूछे question का answer देने होते हैं ठीक है यह pattern चल लाइए इसमें कितने question 3 होते हैं ऐसे एक जो question होता है four marks का होता है ठीक होस्टे ठीक हो सकते हैं टू भी हो सकते हैं question लेकिन वो जो एक case study कितने की होगी फॉर मार्क्स होगी यह तो आपको आपके जो पेपर का पैटन होगा इस तरीके का होगा अब कुश्चन करते हैं पहले कि कोस्चन आएंगे 18 में किस टाइप के होंगे ऐसे टाइप के होंगे जैसे मैट्रिक्स का कोश्चन है काफी बार कोश्चन आया है ठीक है यह क्या कहता है एज इस इक वल्टू मैट्रिक्स आई जै ठीक है यह यहां से इसने कुछ प्रोपर्टी दी कि इसका ओडर टू है टू मतलब टू इंटू का ओडर है आई इस नोट इक्वल टू जै तो हाँ पर क्या आएगा वन आएगा देखो हम बना लेते हैं यह जो होता है first ओस यह वाली यह first row first column यह जो क्रेंछ तिया first row second column यह वादा यह होता है these second row first column यह होता है second row second second ior Jay कहां कहां इक वले है यह इस आएक वले है जहां जाएए वाह पर का जाएगा आ कि इसको अठादो और जहां पर इक्वल नहीं है इस वाले में भी आई वन और जी तू है तो आपका ये बनेगा ये जी रो जी रो वन और आपको निकालनी का है सक काहा है इस निकालनी एए सकोईर कि बेंडिओ है miracle सबैकि अधर सटके तर आजाता है और ये कौन सा भूप सने के たいम ईतने ही लगाना है वे क्लियर जादे टाइम नहीं लगाना है कि बई सो ट्रीक से कैसे करते हैं यह निकाल आप ने जो से त्षय निकल दिये वैसा औसक्ता है कि बई इस इकवल टू जे पर वन हान रख़ दे चैंज change करना चाहिए अधर्वाइज मैक्सिम टाइम यही कोश्चन उठाकर रख ख़र हैं सीवेसी ने ठीक है किलियर आगे बढ़ते हैं नेक्स वोश्चन यह कहता है इफ ए एंड बी आर इनवर्टेबल स्क्वेर मेट्रिक्स ओफ दासे मोटर विच इस विच विच वफ फॉलूमिंग इस नोट करेक्ट बोला यह नोट करेक्ट इस में बहुत करेक्ट देख लेते हैं बच्छों टिक करका आगे बढ़ जाते हैं इतना टाइम मिलता नहीं है कि टाइम तो 3RC है ज्यादा टाइम है निए उसमें पर पूरा करना है लेकिन थोड़ा कीर पूरा वेर होके कोश्चन को पढ़ना है अच्छे से प्रोपर लीड करना है इसने कहा है इस नोट वह यह तो होता ही है यह यह होता है एभी इसकी वै आपको यह टिकी करने है देखा अंसर टिक कर दिया कोई सोलुसान नहीं पूछ रहा है आपको किलियर नेक्स कोश्चन कहता है इव दा एरिया ओफ ट्रेंगल विद वर्टेक्स माइनस 3,0 3,0 0,4 इस 9 यूनिट भी जैसे अगर इस टाइप के कोश्चन है मैंने इस टाइप के आपको उससे ही बताय हुए है एक एक्वेशन बनाके मैट्रिक्स की फोर्म में ऐसे ही बताय हुए है इसका सोटकट भी है जब आपने देखा यह ऐसे है कि इक माइनस 3,0 एए अपर और यह 3,0 इसका एरिया से है अप this into height half base कितना base देखना ज़रा यहां से आतक इतनी लेंद आ जाएगी यह 6 होगी base कितना 6 height कितनी यह point K 0, K है यही तो कायस ने तो यह height कितनी है कि यह perpendicular की length के हाफ बेस इन टू हाइट से यह की स्केक वले 9 K यह किसके क्वले 9 K यह दर चला गया, इससे इसको काटती है, तो k is equal to कितना आ गया? 3, k is equal to, कितना आ गया? 3, एक और भी तो है, भई यहाँ पर आपको option यह कहोगे कि नहीं मिला, हम जो area रखते हैं, इसमें mode लगा देते हैं, यह area कभी भी negative नहीं हो, तर mode से जब कोई value निकलती है न, वो क्या कर देती है इसको, plus minus, तो k की value क्या हो सकती है, plus भी हो सकती है, minus, ऐसे ही तो निकालते है, area पर क्या लगाते है, mode लगा देते है, आप इसको determinant की ऐसे form में भी कर सकते हो, यह सब से best method है, इसका करने का, वह सब से best method यह है, यह जब भी इसने दिया है, यह यह इसी type के देता है, बस बच्चे एक दम mind में क्या आता है, 12 वाले बच्चों के, कि भई जो हमने equation वाली form से बताए है, इस वाली form से, यह एक दम याद आता है, determinant वाला, के area is equal to 1 by 2, minus 3,0,3,0,1,1,1, अब इसको, वह सोल कर लेते हैं, जैसे सोल करते हैं, इसके respect में कर लो, इसके respect में कर लो, ठ ठीक है, लेकिन best method यही है, अच्छा method यही है, यही अच्छा method यही है, यही अच्छा method है, यह जलती हो जाता है, इससे हम ऐसे लिखते हैं, हाफ, base into height से, mode rise equal to 9, इससे काट देते हैं, यह value क्या आ जाती है, plus minus 3, देखते ही पता लग जाता है, कितनी आ यही है, clear? next, next, यह question क्या कहता है, question number 4, if fx is equal to kx upon mode x, if x less than 0, 3, if x greater than equal to 0, यह continuous है, at x is equal to 0, यह continuous है, continuous के लिए क्या है, यह दोनों value equal होनी चाहिए, यह बें continuous पर क्या करते हैं, कि less than वाली और greater than वाली, left hand और right hand, minus value और plus value, यह value क्या होनी चाहिए, भई 0 पर निकालना है, तो limit, limit x tends to 0 minus, यह function fx is equal to क्या होनी चाहिए, limit fx, x tends to 0 plus, is equal to fx, यही तो continuous के यही तो प्रपर्टी है, दोनों को equal कर दें, बैं continuous की क्या है, दोनों को equal कर देते हैं, चलो equal, x की value minus है, यहाँ minus put होगा, minus kx, upon, x is equal to किसके आ जाएगा, यह value क्या है, 3 के equal है, इस से एकट क्या है, यह less than है, जब put करेंगे, x की value 0 से है, तो minus माइगा, इस से, एकट क्या है, तो नीचे वाल तो positive रहेगी, mode है, यह गट गया, तो minus k is equal to कितना आ गया, is equal to 3, k की value, k is equal to minus 3, यह answer, continuous में क्या होता है, जो limits होती है, जो भी point दे रखा है, left hand में और right hand में में, उर्स point पे equal होनी चाहिए, वो continuous होता है, मैंने limit equal कर दी, मतलब यह values के equal होनी चाहिए, यह x less than 0 है, तो यहाँ पर क्या पूट करें के, x की value minus में minus के है, तो plus ही आएगा, बोड मोड आप लगा दो किसी value पे, वो क्या कर देता है, उसको भी plus कर देता है, ठीक है, आगे बढ़ते है, next, जैसे question है, यह question है, बेटा, यह बात mind में रखना, कि जो question आपको MCQ टाइप दिये जाते हैं, तो उनका जो time है, वो ज़्यादे ज़्यादे 30 seconds, 40 seconds, 10 seconds, इसमें भी question हो जाते हैं, इस ज़्यादे time नहीं लगता, अगर ज़्यादे time लग रहा है, इसका मतलब आप जो method यूज गरत method गरतिरे हो, वो उसकी गलती नहीं हो, वो उसकी गलती याप गलत में परियूज कर रहे हो, वो method आपको देखना है, आपको लगा जारे time लगरा मथलाव点म, लगा मैंठ उसका है नहीं, दूसरे method से सौल करना चाइए, जैसे question है, यह ज कहतEM है, यह कहता है, आरी ज़ी कर दो इसमें किसी स्केलर वैल्यू से मल्टिप्लाई कर दो जैसी करोगे कर देंगो यह किए मतलब यह क्या है दोनों पैरलर एक फिक्स पॉइंट के राउनट किया है दोनों और दोनों पैरलर है तो लाइन भी यह हो जानगी पै dafür घृँल यह होगी यह यह किलियर यह के बई ज्यादे देखो टाइम नहीं लगाना है फिर कह रहा हूं कि आपको ज्यादे टाइम नहीं लगाना है आपको यह देखना है question में कि देखा question कुछ ना कुछ उसमें keys ऐसी होंगी जो आपको देखती ही बता देंगी इसका answer क्या होता पस उनको यूज करनी आपको आनी चाहिए यह प्रोपर्टी पता होनी चाहिए ठीक है next question यह कहता degree of the differential equation इसकी degree बतानी इसकी डिगरी क्या होती है higher order जो derivative होता है उसकी जो पावर होती है इसमें यह है इससे तो मतलब भी नहीं हो तो higher order derivative यह d square y upon dx square इसकी कितनी है power 2 है 2 है तो degree भी क्या होगी तो होगी इसकी power 2 है तो degree भी क्या होगी इसकी टू किलियर यह कि आगे बढ़ते है नेक्स्ट नेक्स्ट यह कहता है question the corner point of the boundary by visible region इसने दिया हुआ है और पॉइंट आपको दे रख यह क्या कहता है यह जो है ना जैड जो है अकर minimum आता है किस पर 3,0 और वन को वन पे पुट कर लेते हैं जैड की value भी दोनों पे minimum है एक बार जैड is equal to 3,0 x की जगा 3 पुट करते हैं 3P और वाई की जगा 0 तो यह आ गया एक बार यह point 1,1 पुट करते हैं x की जगा 1 जहां पे ys को 1 से replace कर देते हैं p यह आगे दोनों जैड की value हैं दोनों को equal रख लेते हैं जब इसने बोला यह दोनों ही minimum है तो equal होंगी p plus qa आगया 2P is equal to q आगया तो p is equal to कितना आगया हमारा q by 2 देखना कोई option है कि यह रख यह answer जब इसने बोला ही यह question में कि यह क्या है यह minimum है किस पे 3,0 1,0 put कर देते हैं x की जगा 3 y की जगा 0 1,1 put कर देते हैं very clear कोई डाउट क्यों आगे बढ़ते हैं थोड़ा है यह था a b c d a chrome बस है भी रोंबस आपको पता ही है और उसके डाइगोनल जो हैं इंटरसेक्ट करते हैं a b c d पर धियान से देखना हो यह अगर आपने एगर आप भी बना लिया ना यह से रोंबस है इसका अंसर एक दम पता लग जाएगा रफली ऐसे ही a b c d रोम यह डाइगोनल बाइस एक टीचेदर बाइस एक्ट करते हैं तो पता है कि यह इसके एकवल होगा यह इसकी पॉइंट है यह यह देखे एडी इधर है और यह इधर है तो यह पोजिटिव ए नि और इसी इनके तो मेजरमेंट तो इक वली है डाइगोनल बाइस एक टीचेदर यह एक दूसरे को यह काट देंगे और यह इसको काट देंगे और क्या हो जाएगा टोटल जीरो यह इसका अंसर इसकी वैली पूछी दी किसके एकवल आ जाएगी जीरो के मेजरमेंट इकवल है जो इनकी डाइमेंशन है वो डिफरेंट है मतलब अपोजिट है अपोजिट है तो माइनस लग जाएगा ई ए को मैं लिख सकता हूँ ये को माइनस एसी माइनस एसी प्लस एसी से खट जाएगा क्लियर यह ओके आगे बढ़ते हैं नेक्स नेक्स वोच पेले एकला दिशी दिखाना कोई भी फंकंशन है फंक्शन को पहले चेक करो ओर फंक्शन दोनिवां यह बन तों निवन ठुकेह यह मैंने इसमेंग चेक कैसे करते हैं एक का से करते हैं यह जो है अब आपको दिखा देता हूँ यह जो है यह ओड फंक्सन है ओड फंक्सन का जब इंटीकेशन करते हैं लिमिट जो ऐसे माइनस एटू ए होती है तो उसका अंसर जीरो होता है अंसर तो जीरो है इसमें पूट क्या करना है यह लो मैं आपको दिखा देता हूं ख़ी एकसर की जहां माइनस एकसर कर दो प्रोड वहण एनीठा य को सो यहां आप माइनस पूट कर दोस यहां पे एकसर जैसी आप माइनस पुट करोगे नां जहां पर एकसर इस पर तो कोई फैक नपड़ेगा, यह थो e की power cos square ये तो minus को खतम कर देता है लेकिन ये minus से जैसे ही मट्टी है ये आ जाता है minus sin ये तो minus ही रहता है ये बन जाएगा x की जगा जैसे ही replace करोगे आप minus x किसी में भी कभी भी इस type का question है मतलब वो आपसे बहुत जल्दी कराना चाहता है देखती ही पता लग जाता है ये क्या जाएगा minus e cos square x sin 3 2n plus 1 x जब भी कभी ऐसा आजाए f x ये f x है f minus x is equal to minus f x आजाए तो मतलब ये function क्या है old function है अगर ये f minus x is equal to f x है तो even function है अगर ये minus है क्या है old function है old function minus a to a में integrate होगा तो उसकी value हमेशा 0 आएगी उसकी value हमेशा क्या आएगी 0 आएगी clear हमेशा ही ऐसा ही होगा और भी हम question करेंगे आगे ये theme याद रखना इस type के question में तो इसका answer 0 होता है next question ये गया था the value of इसमें दियान से देखो वैसे तो हम इसका determinants निकाल सकते हैं बट एक चीज़ यार ये जो है ना ये 0 0 है ये जो है एक ये property ये इसके minus है ये इसके minus है मतलब जब भी कभी ऐसा हो तो इसकी symmetry matrix होती है इसकी property है इसकी symmetry matrix में क्या होते है ये जो है इसके minus होता है अगर ये ऐसे है सहद आपने पढ़ी भी हो नहीं पढ़ी तो इससे याद रखना एक question मिलता है इस पर अगर यहाँ पर A लिखाए है भी ये A लिखाए है तो ये वाली जो value आती है minus A लिखी होगा ठीक है ये हाँ पर B लिखा है और ये आपर C लिखा है तो ये जो value है ये वाली ये minus B होगी ये minus C होगी एक matrix बनती है ये ही SSM देखो ये स्के minus है 0 diagonal तो ये क्या है is too symmetric matrix है और इसके symmetry matrix है determination हमेशा होता है गया होता है क्या होता है जी रो देखते ही देखते ही क्या टिक करो और आगे बढ़ो सुलूशन तो में देना नहीं है माइंड में फीड होने चीज़िए अब इससा अब दिक सो भी करोगे सुलूशन तब भी आपको क्या देना है उसको वन माखने नहीं भी करोगे आप इसका अंसर लिख दोगे तब भी आपको वन माखने इसको देना है ठीक, आगे बढ़ते हैं नेक्स में मैट्रिक्स तो यही कोश्यन था next question यह कहता है feasible region corresponding to the linear constraints of linear program is given below which of the following is not is not याद रखना is not का है is not मतलब जो इसको follow नहीं करेगा हम देख के रख लेते हैं जड़ा इसको रखते हैं 0 और 5 को कहले इस वाली क्वेशन जीरो और 5 0 प्लस 5 is greater than 0 यह तो है यह तो होगा यहाँ नोट कुछ है न वह तो इसको इस corner point को इसके अंदर रख के देखो जो equation satisfy हो रही है मतलब वो तो है और जो नहीं satisfy होगा वो नहीं है इसमें रख के देखा वह 0 प्लस 5 10 10 जो है is less than equal equal to r i 10 है ठीक है यह भी ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं इस वाली पर x minus y x की value 0 minus उसकी y की value 5 0, minus 5 minus 5 is greater than 1 आ रहा है बढ़ यह तो होता नहीं है पस यहीं आंसर है हमें तो वही चाहिए जो नहीं होता जो इक corner point को satisfy नहीं करेगा वो equation चाहिए यहीं एक ऐसे equation है और तो satisfy कर रही है और देखोगे ना एक corner point को इसे ही पकड़ दो उन corner point को put करके देखो जो satisfy कर रहे हैं उनको तो छोड़ दो इसने his note का है जो satisfy नहीं कर रहे हैं उनको पकड़ लेते हैं clear तो answer क्या होगा x minus y is greater than equal to आगे बढ़ते हैं next question है कहता है A और B then the vector form of component पूछा है A along B ये component आप से पूछा है ठीक है और हमें component A along B क्या होता है A dot B upon A के respect में पूछा है अच्छा B के respect में कुछा है तो B ये होता है वे component ठीक है ये ही तो होता है component A along B अब देखो ज़रा multiply में B आना चाहिए तो B इसमें है 3, K और इसमें है तो ये तो इसके answer होंगे नहीं तो काट तो पहले ही अब इसका mode जो है इसका B का B का mode निकाला तो under root B का mode कितना आएगा वही under root 3 का square 9 4 का square 6 under root 25 square करेंगे इसका square तो 25 आएगा तो divide में 25 होना चाहिए divide में नहीं यार ये तो सही है ये तो सही है 3 I और 4 के B 3 I 4 के 3 I 4 के तो ठीक है ये नहीं होगा अब divide में क्या है divide में 25 होना चाहिए ये B होना चाहिए B तो ये है 3 J और 4 के 3 J 4 के है ये नहीं है 3 I है आपे ठीक है और ये भी 3 I है यहाँ पे 4 I 6 J है हम चाहिए 3 J और 4 के 3 J और 4 के चाहिए एक में ही है इस वाले में ये ये आपसर दूबारे से फिर एक बार देखो जरा इसको सो ट्रिक्स है इस ट्रिक्स क्या है इसकी कि बई इसका मेरे को पता है कि इसका जो कॉम्पोनेंट होता है वो ये होता है बी के अलोंग जिसके भी अलोंग होता है इसकी मल्टिक्लाइ ये होता है बी की मल्टिक्लाइ चाहिए ये बी कितना है 3 J 3 J कैप प्लस 4 K कैप यहाँ देखा 3 I कैप ये तो है 3 J कैप 4 कैप है 3 आई कैगे 3 ये कैप 4 ये दिखाई देख्या था फॉर के चाय यह poor ये यह ये तो होने पेकी दीख रह यह ज्यादे सोचो को बद कुर पाहर कशना कीवह इसका मोड कितना है मतलब इसका मेगनीतुड मेगनीतूड निकाला अनटरूट स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर से 3 का स्क्वेर 9 प्लस 4 का स्क्वेर 16 अंडरूट 25 आया और इसका स्क्वेर 25 आ जाएगा मतलब यह क्या होना चाहिए ठीक है यह किलियर चलो आगे बढ़ते हैं तो एज़े स्क्वेर मेट्रिक्स ओफोर थ्री वही एज़े स्क्वेर मेट्रिक्स ओफोर थ्री और कितना है थ्री है ए मोड ओफ ए माइनस तो एड़ जोइंट टू ए हमको निकालना है एड़ जोइंट टू ए हमको निकालना है कैसे निकालेंगे भई ऐसे ही तो निकालते हैं टू ए टू ए यह क्या है मेट्रिक्स है इसकी पावर थ्री ओडर है और इसकी वैल्यू क्या है 2 की पावर 2 या जाएगा एड्जोइंट ओफे इतनी बैठेगी वैल्यू तू की पावर इतना आ गया 6 एड्जोइंट ओफे माइनस 2 2 की पावर 8 यह साथ आपको रूल में दिखा देता हूं मैं तो सोटकट से किया कि क्या रूल है सोलूसन में देख लिए आंसर यह होगा वह आंसर यह होगा देखो कैसे करते हैं एड्जोइंट ओफे ऐसे लिखते हैं अब माल यह 3 रो है समय तो 2 एक से निकलेगा भार एक तूस तूसरी से थी से से टू की पावर 3 आ जाएगा अम यह लिखते हैं ना जब एक टू की पावर 3 आ जाएगा और टू की पावर सिक्सार यह जाए यह क्या क्या मोर एक वेल्ट इसने कितनी थी वह डिटर्मि टर्मिटेंट्स ओफेक एक हमई लिश्ए मोड गोल नाओ minus 2 minus 2 का square कितना हो गया minus 2 का square plus 2 बना देगा 6 पहले ही सा 2 यह होगा 2 की पावर 8 आएगा यह इसका वो है proper method ठीक है clear आगे बढ़ते हैं matrix से देख ले ना कितने question आते हैं बेस ने बोला a problem in mathematics is given to 3 students whose whose chance of solving solve करने के chance जो है 1 by 2, 1 by 3, 1 by 4 यह इसके chance है problem को solve करने के respectively if the event of their solving the problem are independent then the probability that the problem will be solved is वो आप से probability पूछी है पूछी है इसका एक formula बताया हुआ है क्या बताया है आप फॉर्मूला आपको method दिखा देखा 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 बहुत हैं को solve करने के आपको जो best method लगए आप वो करने हैं ठीक है इसका जो यह वाला जो method है P, A बहुत प्रोब्लम सोल होने चाहिए A union B union C उसे हम कैसे कहते हैं P, 1-P A bar P, B bar और P, C bar इसका मेरिंग क्या होता है जैसे P, A bar आपको निकालना है तो होता है 1-P A और यह A है यह P, B है यह P, C है इसमें value रख देते हैं यह value रख किया आपने ठीक है यह value रख देते हैं यह value कितनी आएगी भई? ध्यान से जब रखोगे 1, 2, minus, 1 by 2, 2 by 3, 3 by 4 1 minus 1 by 4, कितना आगया? 3 by 4 यह सबसे बेस्ट मेथड है यह और भी मेथड हमने बनाए है यह भी मेथड मेने कराया आपको यह निकालना है 50% यह वाला इसको value रख दो 75% आ जाएगा 75% 75 upon 100 यह मैं थर भी आपको बता है लेकिन सबसे बेस्ट यह ही है इसको करने का यह formula मैंने लिखवाए हुगा है ठीक है? किलियर? यह आपको करायी भी होंगे सबने आगे बढ़ते हैं next यह कहता है the general solution of the differential equation वे इसका general solution आपको बताना है ठीक है? यह तो इसका answer यह question ने काफी बार कराया हुगा है आपको ठीक है? कोई नहीं दो बही एक तो मैथर मैंने यह बताया था आपको इससे क्या किया मैंने इधर भी y square से डिवाइड कर दिया यह बन गया formula differential x upon y यह is equal to 0 integrate कर दिया से बहीं integrate कर दिया यह c आ गया यह कितना आ गया? x is equal to 1 upon c is equal to y तो y is equal to c x दूसरा method यह भी कराया था इसको यह ले जाओ आप यह बन गया dy upon dx ठीक है? dx upon x चैसे इसको integrate करोगे लोग की formula आएगा log e y log e x plus log e c इसका formula जब यह plus में होते हैं तो मतलब multiply हुआ होगा तो हम इसको ऐसे log e y is equal to log e x log e c तो इसकी value क्या आ जाती है? यह log से log अठाए y is equal to c x इसकी दो method मैंने आपको कराये हुए हैं कि यह क्लियर आगे बढ़ते हैं यह क्लियर आगे बढ़ते हैं यह तह दी value of lambda for which two vectors this and this are perpendicular with vector perpendicular to dot product किसके equal होगा 0 के dot product किसके equal होगा 0 के perpendicular है कर दो dot product 2 into 3 6 minus 1 into यह minus lambda 2 into 1 0 तो 6 plus 2 is equal to lambda तो lambda is equal to कितने आ गया 8 के बढ़ते हैं तो उनका dot product क्या होगा दोनों का अगर perpendicular हैं तो dot product किसके equal होगा 0 के dot product कर तो dot product में i cap into i cap 1 के equal होता है j cap into j cap 1 के equal होता है और तो सब 0 ही होते हैं तो 2 i cap or 3 i cap I got six cake one minus j cap into lambda cake API I come minus lambda cake one two into one two k cap into cake API I got two cake one the value is cake and 0 के कर दी लेंबडा इस इकल टीक है आगे बढ़ते हैं निकाता है इस सेट ओफ ओल पॉइंट स्वेर दा फंक्शन दिस इस डिफ्रेंसिवल इस कौन से इस पॉइंट होगे जिस पे डिफ्रेंसिवल होगा एक तो मैठड़ ग्राब वाला है वह यह एक तो गれड़ा वाला है कोर्नर पॉइंट से निकाल सकते हैं ठीक है एक हम क्या करते हैं इसमें कि डिफ्रेंसिवल है « उस पे बना लेते हैं बई गैश़् धिजरो बनाए जिरो पर दिफSiोड है ढू साप दिख रहे जिरो पूट करती क्या होगा ठिखेग जी यह जिरो परदिफेंसेवल इन्हें तो यह कैसे बनेगा वही कैसे बने गाए वा यह वाला पॉइंट आएगाओ मैं 0 भी डिफ्रेंसिबल नहीं और तो अर पोइंट पर है यह वाला माइनस इन्फेंटी तो जीरो यूनियन जीरो टू इन्फेंटी यह तो देखती वैसे भी यह जो कोश्चन है काफी बार आपको बताया गया है इसका अंसर देखती कभी इसमें भी दिमाग लगाने लगो देखती diyorum लगा और आगै बड़ू अभी इसमें भी दिमाग लगाने लगो कि इसका अंसर क्या होगा ठीक है यह कौल उस से बनाना चाहोhan गर आप से यह बन गया और यह बन देख लो जीरो पर यहां पर डिफरेंस इबल नहीं है और यह पॉइंट क्या होंगे किलियर चलो आगे बनेता है next if the direction cosines of a line r direction cosines c है then c की value आप से पूछी है मुझे direction cosines से ही बता है l square plus m square plus n square is equal to क्या होता है 1 और सारे एक वल है तो 1 upon c square plus 1 upon c square plus 1 upon c square is equal to 1 3 upon c square is equal to 3 c is equal to plus minus under root c is equal to plus minus under root clear चलो आगे बढ़ते हैं तोड़ा आगे नेक्स एसर जन और रिजन तो खोश्चन आएंगे सिव एट इंटीम तो आपने देखें दो कोस्चन यह इस टाइप के ठीक है यह दी आसने लियम हम कर रहे है कॉश्चन ऐसी थाइप को श्यन मिलते है इसी तरह कर वेटी सोता है कि इतने ऐसी इतने इतने इन charging से अ Hof इसी टाइप का यह पर आपको डिलता है जैसे वे इनफोर्मेशन देते हैं खै जैसे यह question नेंसे अनरीजियन में कई कैसरेंस सब्सक्राइब रीह अगर दोनों सही है कि एब और और थियुक्त थीङ है पडिश्थ करना है दोनों सही है लेकिन आप हैंवे ठीक बाते दोनों थीग लेकिन उससे है निरिंग है उसको लियुक से टो उसको नहीं मिलीं कर रहा तो भी टिक यसमें के लिए RHMA रहे पहला जो है पुषिब्ज होना टोड़ी ग्रुट है पहला ठीक है या एक ग्रै दोष्रा ठीक हुरी तीक अगर ऐसे तुको तिक कर देना है जैसे यह कोस्टन कहता है 19 वा लेट एफ एक स्पी ए पोलिनोम्यल फंक्शन ओव डिवरी 6 यह पूलिनोम्यल फंक्शन इसकी डिगरी 6 है हाँ भी 6 है 3 एरियर 3 एरिसी इसकी X की X X you multi 3 or 2 जैसी मर्टिप्लाई होगी इतने डिगरी 6 बन जाएगी इसकी बन जायगी ने बन जाएगी भाई चलो बात तो इसके ठीक सी लग रही है, यह वहीं सिक्स है, एसर जन एफ एक्स है जे, मिनिमम एट एक्स इपल टुवन हाँ, एक्स इपल टुवन पर मिनिमम होगा, जिए रवैल्यू आ जाएगी, हो गा है नहीं होगा, एक बात इसके ठीक है, दूसरा वैन, जब हमको इसको differentiate करते हैं, तो less than 0 आएगा, for all x member of a minus s, a, sorry, fx greater than 0, for all x member of a, a plus h, where h is as infinity small positive quantity, then fx has a minimum hat x is equal to a, बात ये भी ठीक है रहा है, इसकी वज़े से ही तो हम ये कह रहे हैं, बहिसकी वज़े से ही तो हम ये कह रहे हैं, कि minimum कब है, तो इसका ये क्या है, ında है, section भी ठीक है, और region भी ठीक है, धियां से पढ़ो, ये पता है, property आपको भी, भी धियां से पढ़ो, ये प्रोपर्टी आपको पता है, section भी ठीक है,pted 15, एंच क्लियर है, तो कौन सा option, a option, कौन सा option, a, clear आगे बढ़ते हैं next next कहता है the relation this defined by this relation को 1x2y3z is a bijective bijective होने के लिए 4p भी होना चाहिए था इसमें है नहीं तो bijective तो है assertion तो गलत हो गया assertion तो गलत हो गया यह कहता है 1, 2, 3, X, Y, Z such that is 1, 1 1 की मेज X है 2 की मेज Y सब की अलग-अलग different image है कौन सा option थिक करेंगे इन में से assertion तो गलत है और reason true है clear कौन सा option D कौन सा option टिक करेंगे D करेंगे clear ना यह सब चीज़े आपको पता होंगे इसमें देखना है दियान से बस उसको टिक कर देना है आगे बढ़ते हैं अब हमारे पास 2-2 मार्क सी 5 कोश्चन बढ़ेंगे या आएगा सेक्शन भी क्या होंगे पाइफ कोस्चेण टू टू मार्क से कैसे होंगे जैसे यह कोश्चन सेक्शन भी में यह कोश्चन है साइन इन्वर्स दिस या इसका अइसका डॉमेन निकाल देना यह भी कोश्चन आसा नहीं है इसको क्या किया हमने साइन इन वर्स 530 अलग रख लेते हैं अब इसको ऐसे लिख लेते हैं कोस ब्रेकट के अंदर इसक्स पाई प्लस त्री यह लिखा जा सकता है इसको बहुत फाइफ सीख जा थर्टी और फिर थर्टी थरी बनेगा मिक्स अगर लिखना चाहो तो लेकिन इसकी वैली तो प्रेटी जीडो के एकवला होती है इसे तो छोड़ दो पिया गया साइन इंवर्ज खोस इत्री पाई बाए फाई थान देखा जिए जब साइन एं तो हम क्या लिखते हैं साइन जो भी लिखा ए भी कोस ठीटा को अगर आपको साइन की फाइन में लिखना है तो आप इसको ऐसे लिखता है तो साइन पाइबाइट टू माइनस यह जो वैट्यू है ठीटा चलो मैं भी माइनस कर देता हूं साइनस इस से तो यह कटी है आंसर के आगा है इसका पाइबाइट टू माइनस ट्रीम ओएट यह फाइब इसकी दर मतिप्लेएट कि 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 माइनस पाइब आप एठ आ वे 646 प्रचीनियE Надо कि यह संसर और भून को दिखा देता हूं इसकी मारकिंगिस क्वी क्या-क्या है योगा इसको यह बंग क Mr. Steinin गा वन मांक शाब nihil patron कॉर तो ऐसे ऑपने इस्टीप है को अधिकर सेक्ड जाएं से एकर माला था हो यह जो value x square minus 4 minus greater than equal to minus 1 less than equal to 1 plus 4 add कर दिया जगा यहां पर भी और यहां पर भी plus 4 add किया तो यह आ गया 3 यह आ गया 5 यह बन गी x को अटाने के लिए यह जो है x square मेरे को x ची यह mode लगा अंडर रूट लगा दिया यह x square positive होगा mode लगा दिया यह value और जब mode लगा हूँ तो यह 2 value आई माइनस 3 इधर से और माइनस 5 relation बनाना है फिर यह आएगी 3 है और यह अंडर रूट 5 कैसे बनेगा relation कि भाई यह equal to be है तो minus 5 small value से कितना minus 3 तक equal to है तो यह वाला union को मां अंडर रूट 5 यह बने हैं मैं डोमेन अगर लिखना है फिर डोमेन ऐसा लिखा यह value बनी माइनस में है तो माइनस 5 से कहां तक माइनस अंडर रूट 5 से अंडर रूट 3 तक माइनस और यूनियन अंडर रूट 3 से कहां तक अंडर रूट 5 तक दो कोश्चन बढ़ते हैं चोई साथी एस में यह आप यह करो यह आप यह करो जो भी आपको ठीक लगए आप कर ले ना next question है find the intervals in which the function r to r real number to real define by fx is equal to x e x e की power x is increasing क्या है increasing दो हमें increasing दिखाना है हमें क्या दिखाना है increasing दिखाना है कैसे दिखाते हैं increase decreasing function पहले हम उनको differentiate करते हैं जो value आती है उसको equal to 0 वहाँ से x की value है फिर दुबारे differentiate करते हैं अगर वो less than 0 है तो increasing है greater than 0 है तो decreasing है यही तो step है यह step follow कर लेते हैं भी हमने इसको differentiate किया पहला step differentiate किया differentiate किया तो यह आ गया ठीक है भी यह value differentiate कि तो यह value आ लिए अब यहां से हमने इसको क्या किया यह point उस पर बना लिए इस पर इसको 0 के equal रखके है तो x is equal to कितना है माइनस 1 भी 0 के equal रखा है x equal to minus यहां put कर दिए minus 1 ठीक है equal to है तो यह जो होगा minus 1 से इधर कुछ value put करके रखते हैं इसके x is equal to by minus 1 से इधर x equal to 2 put करते है x is equal to 2 बने हमारे पर x is equal to इधर यह तो जैसे मैंने इसके अंदर 2 put किया इस value में कुछ value put कर लेते हैं माइनस 1 से बड़ी value क्या है minus 1 से बड़ी value क्या है 0 भी है आप 0 put कर लो 0 put करोगे तो यह value कितनी आएगी 1 के equal 1 क्या है positive मतलब इस वाले में positive रहेगा अब इधर minus 2 रखते है minus 2 रखा e की power minus 2 into minus कोई भी value रख सकते हो आप तो यह value minus माइगी मतलब इधर वाला जो होगा ना इस से इधर यह minus value होगी हमें बताना है कौन से में increasing है increasing जिसमें positive value होगी जिसमें क्या होगी positive value positive value यहां से लेके यहां तक है कहां से लेके minus 1 से लेके कहां तक इंटर्वल में इस इंटर्वल में क्या होगा यह होगा इस इंक्रीजिंग फंशन होगा वह किलियर किलियर यह पहला स्टाप एफ डाकस एक निकाला increasing decreasing ये step आ गया इसके बाद इसको 0 के एकवा लगके point निकालते हैं ये की power x x plus 1 is equal to 0 तो x is equal to minus 1 जो भी minus 1 आया इसको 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 जो number line है इसको बना लिया हो ये तो 0 है ये क्या है minus 1 अब ये point कर लिया 0 को छोड़ो minus 1 एक ही point रखना जो आया है अब दो बने एक तो इधर एक इधर और तो नहीं है मारे पास एक तो इधर बना और एक इधर बना ये कि देखे कि दर पोजिटीव है अगर ये इधर पोजिटीव एल्यू आगी कि तो मेरा function minus infinity to one में क्या है कि इनक्रेजिक हैंए हैं अगर निगेटीवागी कोई भी वैल्यू रख किति इसकी वैल्यू का बंद रही है जब कोई भी भी डर को हुए जर किलियर ये आगे बढ़ते है यह दो fx is equal to 1 upon 4x square plus 2x plus 1 x member of r then find the maximum value maximum value बतानी है maximum value maximum value कैसे पहले तो इसको differentiate करेंगे है ठीक है वो value 0 के एकवल रखेंगे वहाँ से x की कुछ value आएगी फिर दुबारे differentiate करेंगे अगर दुबारे differentiate किया जो value जो है value जो है अगर less than 0 आई तो maximum है उस point पह otherwise वो क्या है minimum है चलो देख लेए पहले इसको differentiate करते है भी यह हमारे पास इसको gx ले लेते हैं gx is equal to यह तो fx था ही gx इससे नीचे वाले वो ठीक है 4 इसमें से common लिया यह बन गया 4 क्या लिया common लिया यह बन गया दो method एक तो square वाला method पहले square वाला method discuss कर रहा हूँ जो आपको बताया था कि square बना लेते हैं यह यह जो value है यह call square बना यह value जो है हमेशा is greater than क्या होगी 3 by 4 होगी greater than क्या होगी 3 by 4 हमेशा क्योंकि square अगर negative भी कुछ राना तो positive करतेगा square तो यहां से मेरे को एक चीज मिलगी maximum value fx क्या होगी 4 by 3 क्या होगी 4 by 3 ठीक है maximum value of fx next जो method था इसमें ऐसे करते है gx यह लिया gx को integrate किया इसको 0 के x is equal to minus 1 by 4 आगया जितना आगया minus 1 by 4 ठीक है यह कितना आगया minus 1 by 4 अब मैंने यह values के अंदर पूट कर दी मैंने जैसे दुबार integrate किया तो यह value greater than 0 आ रहे है greater than 0 मतलब यह minimum value है इस point पे क्या है minimum value है और हमें क्या चाहिए maximum चाहिए अगर denominator में यहां पे minimum है यह denominator में minimum है तो यह value maximum होगी आप ही देखो यह लिखा है उपर कुछ 1 by 2 और 1 by 3 यह minimum है तो यह value greater है भही value greater है यह हमने देखा कि इसकी value क्या है 3 by 4 पे क्या है minimum है 3 by 4 पे minimum है और यह denominator में था तो इस पे minimum है 3 by 4 यह minimum value है तो यह क्या बन जाएगी function की value पुछी है 4 by 3 यह है यहाँ पे रख दिया minimum value क्या है इसकी x की function की जो हमने नीचे वाला है उसकी value कितनी है 4 by 3 clear भई दूसरा method यह है कि इसको इसको पहले gx को differentiate करो उसको 0 के 1 रखो एक point आ जाएगा फिर उसे दुबारे differentiate करो gx को second derivative निकालो अगर second derivative greater than 0 है तो maximum less than 0 है तो minimum हमने देखा यह greater than 0 है मतलब क्या है यह इस point पे इसकी maximum value है किस पे minus 1 by 4 पे और यह denominator में है इसकी maximum है सुरी यह minimum value minimum value है इस point पे अब यह denominator में denominator में minimum value है तो उस function की क्या होगी वो maximum value होगी भहिए दो value लिखी है मेरे पास 1 by 2, 1 by 3 अगर denominator में 2 है एक जगा 3 है उपर की value same है तो यह वाली value को greater होगी इससे हमें तो maximum चाहिए थी ना इसलिए यह point पे इसकी क्या होगी value होगी क्योंकि यह denominator में है ठीक है clear ओके हमसे इसमें पूछा क्या गया था भजी हमसे क्या पूछा गया था इस question में इसकी value पूछी गयी थी इसकी fx की तो आगी 4 by 3 fx की value कितनी आगी 4 by 3 इसके अंदर put कर देंगे px की value maximum होगी x is equal to 21 इस पर होगी 21 पर कैसे वही same काम करेंगे पहले इसको differentiate किया यह किया differentiate से 42 minus 2x is equal to 0 आ गया तो x is equal to 21 आ गया इसको दुबारे से फिर differentiate करेंगे इसको जैसे differentiate minus 2 आ गया मतलब इसकी x is equal to 21 पे यह less than 0 है क्या है less than 0 है maximum value होगी x is equal to 21 पे इसकी px क्या होगी maximum value होगी जहां पे भी x है ना माँ 21 पूट कर दिया जहां पे भी x है माँ क्या कर दिया 21 पूट कर दिया clear ना है question को देखना है question पूछ क्या रहा है next यह कहता है evaluate minus 1 to 1 log 2 minus x upon 2 plus x इसकी value evaluate करनी है क्या करनी है भी evaluate करनी है मैंने साइद यह आपको बता हुआ कैसे आप इसको वो करोगे यह function था function को देख लो odd है यह वन है पहला क्या देखना है odd है यह वन है जब भी minus a to a वाला case है क्या देखना है odd है यह यह वन है चलो जी fx मैंने क्या किया minus x put किया जैसी minus x put किया यह आगया तो यह minus x put करते ही यह आगया यह इसका opposite हो गया इसकी power minus 1 और यह धरा जाएगा minus fx बन गया और odd बन गया fx is equal to भी अगर यह f minus x is equal to minus में आ जाता है तो यह क्या बन गया एक क्या बन गया odd function odd function की value minus a to a integration में क्या होती है यह 0 होती है clear two marks question है two marks question है तो ज़्यादे टाइम तो ले ना नीशी यह कभी दूसरा method यूज करना सुखर दो clear बढ़ी question का वेटीज भी देखा करो तो ज़्यादे बड़ा question थोड़ा ही ना होगा जब two marks का है दो तीन step में खतम होना चाहिए कुछ बच्चे पता नहीं कहां से इतने step लियाते हैं जैसे चेक वैदर function real number to define fx is equal to critical point बताने है या note if yes they find the point पहले देखो भाई इसके point आते हैं नहीं आते critical point ये सबसे पहले हम ने इसको differentiate किया या आगी value differentiate से 3x square plus 1 मेरे को पता लग गया कि f dash x चो है ना f dash x ये greater than 0 है कैसे पह समझ माया है ये square है x की value कुछ भी रखेंगे तो positive या कर देगा minus भी रखेंगे positive positive तो positive है ठीक है real number है तो ये value क्या होगी greater than equal to 0 होगी तो यहां से एक बास clear होगी कि भई इसके कोई critical point है ये x square greater than 0 है तो critical x के कोई value नहीं आएगी क्या आएगी कुछ भी नहीं आएगी और जब नहीं x पर कोई value आएगी तो उसके कोई critical point नहीं होते है no critical point exist clear ये पहला point लिखने का ही आपको one and half marks है आगे बढ़ें section C section C section C ये 3 marks का एक question 3 marks का एक question sorry भी क्या है 3 marks का एक question है तो question का weight is भी ऐसे ही भी इसमें 3 or 4 step होते इसमें 5 or 6 step होगी इससे ज़्याद है नहीं होगी जैसे question 2 x square plus 3 upon x square x square plus 9 इस तरह कोश्चन है हमने इसको एक substitution method बताया था क्या method बताया था ये कोन सी value जैसे ये question है इसमें x square is equal to t put कर दिया और इसको ऐसे break कर दिया break करने के बाद a और b की value a और b की value भी कैसे गर नहीं निकालने आती तो हम बता देता हूँ इनका इल्सी हम लेंगे a t plus 9 नीचे तो या जाएगा वही same t जा गया a plus b यह बन गया यहां से value नहीं है a plus b is equal to किसके equal आया 2 के a plus b is equal to 2 और b is equal to यह 9a is equal to 3 के इकवला गया इसकी compare ना उठा गए इससे करा दी इसकी compare इससे करा दी तो a a t का जो coefficient है a plus b a plus b यहां t का coefficient कितना है 2 a plus b is equal to 2 आ गया constant जो ट्रम है यहां कितनी है 9a और यहां कितनी है 3 तो 9a is equal to 3 a की value 1 by 3 आ जाएगी यही तो b की value इसमें से minus कर देगे 2 minus 1 by 3 कितनी आ जाएगी 5 by 3 यह method सायद पहले भी हम discuss कर चुके हैं इस type के अगर ऐसा question होता है तो put करके हम इसको करते हैं clear भई इनकी compare कराएगे पहले यह करके compare कराएगे value आ जाएगे इसके बाद फिर easy है इसको इस form में रख देंगे ठीक है यह value मेरे को पता है इसका integration करेंगे xc power minus 2 ठीक है तो minus 2 plus 1 minus 1 आ जाएगा और यह बन जाएगा x की value minus 1 यह बन गया और यह जो value होती है यह वाली यह होता है जो यहाँ होता है x by यह किसका 3 का square है तो x by 3 10 inverse x by 3 भी साहद आप यह method मतलब यह formula तो पता होगा कि यह जो integration होता है d x upon 10 inverse x by वोई method यूज किया है plus c तो हमें लिखना ही पड़ता है arbitrary constant तो लेकर ही चलते है integration के question मतलब कोई भी question हो clear यह okay next यह कहता है random variable x has a probability वह हमको random variable दिया हुआ है उसकी probability given random variable के easy question बनते है ठीक है determine the value of k पहला तो value of k मेरे को पता है सब का sum जितनी भी probability है सब का sum किसके एक वालाएगा सब का sum किसके एक वालाएगा बन के यह तो है जो probability का सभी probability का sum किसके एक वाला होता है बन के k plus 2k plus 3k is equal to 1 6k is equal to 1 3, 2, 5 or 1 6k is equal to 1 6k की value तो है निकल गी find the probability x less than 2 x less than 2 पे यह दोनों आएगे x less than 2 पे दोनों आएगे इनको दोनों को add कर देंगे देखो k और 2 के 3k आगी और k की value यह पूट कर दी x greater than 2 पे greater than 2 पे ध्यान से देखो greater than 2 by equal to 2 पे तो greater than 2 पे क्या होगी probability 0 के equal होगी probability एक function है 0 के equal होगी x is equal to 2 पे 3k होथी है ठीक है इसने हमसे इसे लेस देन 2 पूची तो इससे छोड़ दो इससे उपर वाली होगी k और 2k दोनों काउंट होगी greater than 2 पे सिरिप यह कितनी होगी इसी रहों यह इसी question पढ़ता है 3 marks का है आगे बढ़े है कोई डाउट यह देखो हम तो एक sequence में हमको तो इस question पता ही हैं काफी बार की हुए हैं लेकिन आपको फेपर में क्या करना है जो आप पे आपने अगर एक बार में question कर लिए आपके में question होगे जो आप आते हैं वन आर में वन एंड हाफ आर में जो आप एंड़ परसेंट सो और थे कि मेरे को यह question तो कोई मिस्टेक करी नहीं सकता मैं एक बार में कर लेना confidence build up होते ही आप पर जो question में थोड़ा सा doubt है न वो भी clear वो भी हो जाएगा बिपर का यह system होता है एंड है आपने बच्चों को देता है time confidence build up करने और कुछ बच्चों को यह भी time देता और उनका question वो नहीं हुआ, तो फिर पूरे paper में, जिस पर आता है, उसमें भी वो mistake करते चला जाता है, silly mistake, ऐसा बहुत बार paper में होता है, हम खुद देखते हैं बच्चो को, कि 2 लिखा है, 3 पढ़ लेता है, उसे 3 पढ़ता रहता है पूरे paper में, क्योंकि confidence नहीं होता, ठीक है आगे बढ़ते हैं next पे, कोई बात नहीं है, बाते करते रहेंगे, question number 8 ही आता है, find integration x upon 1 minus x cube dx, x member of 0 is to 1, evaluate 0 pi by 4 log 1 plus 10x dot dx, इनकी value हम क्या करने है, evaluate करने है, वालो find करने है, ये question, ये देखो भई, replace करने वाले question है, dt, x की power 3 by 2 को replace किया, t से, dt is equal to add 3 by 2, x की power 1 by 2, ठीक है, ये आपका question था, इसमें replace कर लेते हैं, इसमें replace कर लेते हैं, तो dx को replace करते हैं, dx की value कितनी आएगी, dx की add 2 by 3, 2 by 3, और ये बना हमारे पास, under root x, अगर देखें तो हम इसको, under root x, इसको मैं थोड़ा सा break करके आपको दिखा देता हूं, सायद आप confuse हो, ये ऐसा आएगा, under root x, under root 1 minus x की, dot dx, इसको हम, इसकी under root x मतलब 1 by 2, इस value को मैं लिख सकता हूं, x की power 1 by 2, और ये x की power 1 by 2, इसकी value, इसकी value यहाँ से आएगी, 2 upon 3, dt, इसको तो मैंने replace कर दिया, 2 by 3 dt से, जैसे इसने किया, और ये जो है, यहाँ पर, x की जहाँ क्या पूट किया, x, इसकी, 3 by 2, t put किया, कितना put किया, t put किया, जैसे ही में यहाँ, x की value आएगी, यहाँ से, 2 by 3t, t की power 2 by 3, यहाँ put करेंगे जब हम, तो यह कट जाएगा, यह कितना बन जाएगा, भे कितना बन जाएगा, t square बन जाएगा, power 3 है न, इसको, 1 minus t, 2 by 3 whole power 3, 3 से 3 कट किया, t square, तो यह बन जाएगा, इस फोम में, ध्यान से देखना यह बन जाएगा, और इसका मेरे को पता ही होता है, यह under root 1 minus t square, sin inverse t, plus t, एक बार आपने यह समझ मा गया किया, आपको replace क्या करना है, फिर question आसान है, ठीक है, यह इसका answer, next question जैसे यह था, और वाला, 0, 2, pi by 4, log e, 1 plus 10x dx, एक हम, इसमें क्या करते हैं, जहाँ x है, इनको, यह जो होती है, 0, 2, a, बहुँ, 0, 2, a, a minus x से replace कर देते हैं, x को, यहाँ पर भी हमने क्या किया, x को, जो यह x था न, यहाँ, इसको, pi by 4, minus x से replace कर दिया, जैसे इसमें 0, 2, a में, यह था, fx, मैंने क्या किया, इसको, a minus x, जो अपर लिमिट है, उसमें से x minus करके, अपर लिमिट है, pi by 4, pi by 4 में से, pi by 4 में से, यह जो x था, इसको minus कर दिया, यह, इसका use करके है, benefit क्या हुआ, benefit क्या हुआ, इसका एक formula, 1 plus 10x, 1 minus 10x, यह 1 plus, ठीक है, इनको स्वोल कर लिया, इधर गया, 1 plus 10x, 1 minus 10x, 2 upon 1 plus 10x, यह आ गया हुआ, भई, लोग, यह बन गया, clear, अब, अब, यह value, यह, 1 plus 10x, इसको, 0 upon log e to dx minus i, यह बन जाएगा, जैसी स्वोल करेंगे, तो यह, 5 by 4 log e to is equal to i, i की value, 5 by 8 log e to, i की value क्या जाएगी, भी किलियर ना, इसमें हमने क्या क्या replace किया, यह replace कर दिया, इसके बाद आपको, बता, i की equal to या जाएगा, यह, 2i हो जाएगा, pi by 4 ता, i की value निका रहें, तो से divide हो जाएगा, चलो, solve the differential equation, भी, इस equation को solve करना है, y e की power x upon y dx, is equal to, x e की power x upon y plus y square, dot dy, यह solve करना है, solve करने के लिए, यही देख लो, first method हीजिए, second method हीजिए, second method हीजिए, y e की power x upon y dx, x, x e की power x upon y plus y square, dot dy, भी, इतना आ गया, ठीक है, इसको थोड़ा सा replace किया, e की power x, जहां e की power x वाले हैं, उनको एक साथ लिए आई है, भी, इकी power x वाले एक साथ, और y square वाले, जो थे ना, वे एक साथ आई हैं, तो हमारा यह बन गया, अब मैंने d y बना लिया, हम क्या बनाते हैं, इसमें d y, d y e की power x upon y dx, x e, तो यह एक formula बन गया, जहां से देखना, इसको हम क्या लिखते हैं, d x upon y, क्योंकि y का square है, x upon y है, पहले का, as it is, दूसरों को differentiate, minus, दूसरा, as it is, पहले को differentiate, upon, जो भी denominator हैं तो उसका square, यह तो करते हैं, यह formula यू upon v वाला, यू upon v वाला एक formula नहीं था, differentiate वाला, यह वाला, x को, differentiate किया, y as it is, minus, y को differentiate किया, x as it is upon y square, इस तरे का एक formula था, वो ही तो formula लगा है, यह बन गया भई, यह form आगी, ठीक है, और भई, इसको क्या कर दिया हमने, इसको e की power x upon y, d x upon y, इसकी value d y, is equal to e की power x upon y, तो e की power x upon y, is equal to यहां से, y plus c, by y plus c, clear यह, दूसरा method यह, यह थोड़ा आट बढ़ेगा, next solve the differential equation, यह equation है, फिर इसको solve करना है, वही solve करना है, वही एक side में यह बनाएंगे, cos square d y upon dx plus y, is equal to 10x, ठीक है, इसको divide both side cos square x, जैसी cos square x से divide करेंगे, यह तो फिर हो जाएगा, यह आजाएगा y upon, और यह बन जाएगा, यह बन गया y sec square, और यह 10x into sec square y, comparing dy upon dx plus py is equal to q, इससे जैसे ही compare करेंगे, p की value कितनी आगी, sec square x, q की value 10x into sec square x, integration function क्या कहता है, integration p dot dx, is equal to e, p की value put कर देंगे, sec square dx, इसको integration किसके इकोल होता है, 10x के, इसके equal होता है बही, 10x के, integration function, यह आगया, on multiplying the equation first, by e की power 10x, जैसे ही किया, यह d y upon y dot e की power 10x, e की power 10x, 10x और sec square x, d y dot, यह dx इदर लेगे, यह बन गया, integrate कर दिया, y e की power x, वो e की power 10x, is equal to integrate t, e की power t, dt plus c1, जैसे इसको replace करें, t is equal to कितना है, 10x, और dt कितना है, 10x को जैसे हम वो करेंगे, differentiate यह कितना आ जाएगा, sec square, x, ठीक है, यह value, इसमें put की मैंने, यहां से आई, यह value बनी, इसको integrate किया, पहले t, फिर minus, यह से, 10x, e की power 10x, minus, e की power 10x, plus c, इसके बाद, जो है, यह वाली, यह c1 और c, दोनों के दोनों क्या है, arbitrary, पहर जो c1 और c हैं, क्या है, arbitrary constant है, यह question होगा, ऐसे ही, इस वाले method से ही, आप ही सोचते हैं, कोई और method है, इसका कोई और method नहीं है, यह question एक ऐसा आता है, एक एक फिक्स मेथड सा होता है, और यह, ठीक है, y की वाली किसे है, 10x minus 1 plus c dot e की पावर minus 10x, next, next, solve the following linear equation programming, minimum, minimum i z is equal to x plus 2y, subject to constraint, x plus 2y is greater than equal to 100, 2x minus y less than 0, 2x plus y is less than 200x, y is greater than equal to 0, x और y क्या है, greater than 0 है, graphically, अब graphically करना है, तो लो जी, line बनाई, जो जो दे रखे थी, यह, यह, और यह, constraint करना था, भई यह, इस से इधर चाहिए, x equal to, 0 से, महल भी क्या होने चाहिए, greater होने चाहिए, चलो जी, यह आड़ी वैल्व, इस से, 2x plus y, इस से, काम होनी चीए, यह आदी, तो यह आएगा, अमारा बिजिन, corner point, बहुन के corner point, जब इस से, x की जगा, 0 put कर देंगे, इस equation में, x is equal to, 0 put करेंगे, तो y is equal to, 200 आएगा, यह corner point बने, यह बने corner point, graphically represent करना, बहुत असान है, graphically represent करना, बहुत असान है, ठीके, minimum value, पूछ रहा था भई, सारे point पे देख लो, z is equal to, x plus 2y, इस पे देखो, यह जितने भी corner point है, ना सब पे, x की जंगा, 0 put किया, y की जंगा, 50 put किया, तो 100 आगी, 20 और 80 यह भी 100 आगी, 50 और 100, यह 250 आगी, देखो इसमें से, सबसे minimum, minimum यही दो value है, बहुत जो corner point है, उनकी values के अंदर, put कर देते हैं, x और y को replace कर देते हैं, clear यह, यह बना लोगे, यह question आता है, अच्छे marks देखे जाता है, सब करते हैं, next, solve the following linear programming, problem graphically, maximize z is equal to minus x plus 2y, subject to constant x greater than equal to 3, x plus y greater than equal to 5, x plus 2y greater than equal to 6, और y is greater than equal to 0, graphically बना लेते हैं, बहुत जो जो line हैं से, उपर चाहिए, उनसे, उपर value चाहिए बनेगी, इस से उपर, किलियर भाई ये, line बनानी हैं, इस से उपर, जोहाँ भी ये touch कर दिये, उसे greater value चाहिए, इस से greater तो इधर ही बैठेगा, इस से greater ये उपर बैठेगा, इस से greater ये उपर बैठेगा, ये line ड्रो करनी है, उसके बाद corner point find out कर ले नहीं है, एक corner point तो आया 3,2, एक corner point आया 4,3, एक corner point यहां मिले रहा है, 6,0, और तो कोई मिली नहीं रहा है, एक corner point यहीं तो मिले, और तो नहीं मिल रहा है कोई, ये आगे, maximum value चाहिए, तो एक corner point 3,2 है, यहां put किया, x की value 3, y की value 2,4,1 आगी, b, 4,1, ये, ये put किया, x की जगा 4 put किया, minus 4,1, minus 2 आएगी, फिर ये 6,0, put करेंगे तो minus 6 आएगी, इसके अंतर value पूट करनी है, x की जगा 6 put करना है, y की जगा 0 put करना है, हमें maximum value पूछी है, maximum 1 है, भई, इसके according देखे, तो maximum value क्या है, 1 है, ठीक है, लेकिन हमारे पास, ये देखा जाए, भई, ये maximum value, कहीं और corner point मिलते, तो इसमें, कि हम इसे बोल देंगे, maximum, अब, आगे जाके, कि हमें ये तो पता लगा, कि भई, ये जो value है, maximum है, यहाँ पर 1 आ रही है, इससे बड़ी होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, जैड की value, भई, maximum value हमारी 1 आई, ये से बड़ी होनी चाहिए, यहाँ पर put कर लिया, तो z is equal to, नेक्स्ट, ये कहता है, इफ a plus bx is, e की power y upon x is equal to x, prove that x t square y upon dx square is equal to a, upon a plus bx का whole square, ये हमको prove करना है, ये क्या करना है, prove करना है, चलो, prove कर लेते हैं, भी, prove कर लेते हैं, y upon x, log e, x, भी, log ले लिया, e की power थी न, log लिया, तो ये आगे, y upon x, x upon e, इसे कैसे कहें, log x और ये वाली minus में, differentiate कर दिया x की respect में, जैसे ही differentiate किया, इसका तो formula, भी, इसको, x as it is, dy upon dx minus, x को differentiate upon x square, इसको differentiate, 1 upon x, इसको differentiate किया, ये, और फिर, a, और bx था तो, b आ जाएगी, ये value बनेगी, यहां तक तो कोई doubt नहीं, जब भी power वाले होते हैं, वहाँ, लोग ले लेते हैं, ये value, x square को इदर लेगे, x dy upon dx, x ये बना, ये बना वई, इसकी धर multiply, इसकी धर multiply की, x से, ये कर लोगे solve, इसकी cross multiply, a plus bx, minus bx, upon x, a plus bx, और ये x square था, इस x से ये कट गया, तो a x upon ये बन जाएगा, ये बन जाएगा, ये बन जाएगा, ये धर बना, x, इसको differentiate कर दिया, second time, भी second time, differentiate करती है, जैसे करते हैं, ये अपॉन वी को, v as it is, u को differentiate किया, minus v को differentiate किया, u as it is, upon v square, is वह आला formula लगा, तो ये बनी, d square, इससे एकट गया, x, d square, y upon dx, square इसका क्या बन गया है, whole square, ये कट जाएगे, a, b, x, a, b, x, जब multiply करेंगे, तो उपर a, a square बचेगा, a square को हम क्या ले लेंगे, a, बाहर whole square दिखाल देंगे, clear ये, चलो आगे बढ़ते हैं, section d, five marks का एक question है, अच्छे question बनेंगे बड़े, भई five marks का एक question है, ठीक है, फिर case study based question है, चलो जी, ये question है, make a rough scratch of the region, इसका, y is greater than equal to 0, less than equal to x square, plus 1, 0, फिर y, greater than equal to 0, and less than equal to x plus 1, x greater than equal to 0, less than equal to 2, find the area of region using the method of integration, चलो जी, rough scratch हमने इसका draw किया, ये बनाओ, पैरा बोला, x square plus 1, ठीक है, ये line, x plus 1, x is equal to 1, ये रही, x is equal to 2, ये rough scratch हमने इसका draw कर लिए, ये जैसे करते हैं, clear ये, अब देख हो गई, ये वाला, पुचा गया है, ये तो पुचा गया है, इसका intersection point, इसका और इस line का, 1,2, x is equal to 2, और इस वाले का, 2,3, ये 1,0, ये 2,0, ठीक है, और ये value 0,1, पी जो point है, ये तो point निकाल लोगे, दो equation को solve करके, जो point निकालते हैं, corner point, अब हमसे है, point of intersection, point of intersection, अगर हम बात करें, एक तो ये, 0,1, और एक ये, 1,2, ये तो दो point of intersection है, एक तो ये, अब ये point of intersection है, अब ये point of intersection बाई, ये एक ये रहा, और और एक, क्याता है, area of shaded region, इसका shaded region, O, P, Q, R, T, S, O, कौन सा, O, P, T, R, O, P, Q, R, Q, R, Q, R, T, और S, और O, ये वाला पूरा region पूछा है, इसने, जो हमें बताना है, ये बताना है, इसका area बताना है, बहीं, क्या बताना है, इसका area बताना है, ये तो area बताना है इसे, intersection point ये आगे, इसका area बताना है, इसका area बताना है, area बताना है, इस वाले region का, चलो जी, 0 से 1, 0 से 1, x square प्लस 1 जो ये है, प्लस 1 टू टू, 1 टू, 2, कौन सी ये वाली लाए, बहीं तो निकालना है, इसको, 0 से लेके 1 तक, अब पुट कर देते हैं, integration, 0 से 1, बहीं, integrate किया, x 3 upon 3 प्लस x, x square upon 2, पहले 1 पुट किया, फिर 0 पुट किया, ऐसे इसमें, पहले 2 पुट किया, फिर 1 पुट किया, जैसे ही करोगे, वेल्लिवेटे, ग्राफ से हमने एरिये निकाले हैं, कि हमें ये वाला चेरिये चीए, इन तीनों से जो बना, कोई डाउट इसमें है, next, next है आँ, let N be the set of all natural number, भाइ ये ऐसे कॉस्चिन है, all natural number, and R B A, relation on N into N, define by A, B, R, C, D, A, D, or B, C, for all A, D, C, D, member of N into N, natural number के member, so that R is a equivalence relation on n into n also find the equivalence class of 2,6 that is ठीक है equivalence relation के लिए हमें क्या होना चाहिए भई S.R.T. S.R.T. symmetric reflect भई बताया थे ना S.R.T. transitive reflective or symmetric यह तीन होने चाहिए चलो देखते हैं से बनाते हैं question को question अब five marks के हैं तो मान के चलना five marks के हैं minimum seven यह eight step तो मिलेंगे मिलेंगे minimum ज्यादे बले हो जाएं कम नहीं होंगे हाँ सोचते हो इसको ऐसे कर लोगे नहीं ठीक है जो five marks से question है उसी तरह होनका वेटीज है जैसे ही question है 33 let a, be an arbitrary element of n into n हमने क्या किया we have a,b और ba multiplication is commodity by multiplication क्या होता है commodity होता है तो a,b,r a,b for all a,b n into n इसकी multiply करो इन दोनों की में बात तो वहीं आएगी तो यह आर क्या हो गया reflexive हो गया reflexive के condition थी हमारी condition थी reflexive वाली condition लगा दी यही तो थी ना उसका reflection उसमें दिखाए देना चाहिए clear चलो जी आगे बढ़ते हैं भी a,b और c,d यह आर्बिट्री एलिमेंट है of n into n के natural number a,b और c,d relation तो ही इसमें देन then a,b और c,d तो यह बनाओ ठीक है 33 questions से next class में हम discuss करेंगी ठीक हाज यही तक ही discuss करते हैं next class में फिर मिलते हैं तब तक के लिए thank you